गुरुवार की पर्दोश पढ़ती है तो शिव गंगा के स्थल पर निवास करते हैं। गुरुवार की परदोश शत्रों का नाज करती है। ऐसी परदोशों का नियम वड़नर किया। फिर लिखा शिव महा पुरान में। बड़ा सुन्दर लिखा विद्याजी ने मान लो आप प्रदोश का वृत नहीं कर सकते हैं आप अगर वृत नहीं कर सकते तो प्रदोश के दिन प्रदोश काल में शाम का समय सूर्यस्त का कुछ पल कुछ घड़ी के पहले से लेकर बात करता प्रदोश काल के अंतरगत आप श शिव महापुराण में शिव कता करती है नंदी का एक पाउं जो उपर होता है आपके वंदर्शन करें होंगे शंकर जी के मंदिर में नंदी के तो नंदी का एक पाउं उठा हुआ होता है शिव कुराण की कथा करती है मान लो कोई हड़ी से जुड़ा हुआ रोग नेद्रों से जुड़ा हुआ मस्तिश्क से जुड़ा हुआ कोई रोग रहता है तो एक नीले तलर का फूल आता है मारत उस फूल में हल्दी डालकर बुरु वारिक का प्रदोश पढ़ने पर जो नंदी के पाउं के पास समर्पित कर देता है मारत उसका रोग धीरे-धीरे समाप्त होने लगता है लिए लिंग पुरान करती है कि नंदूश्वर भगवान के सामने जो पुष्प समर्पित करा जाता है इसकंद कुरु पुरस करती है जो पूल आपने समर्पित कर उसको लाकर पानी की बालती में डालकर आप इसनान भी कर सकते हों उसे भी हड़ी के चितने रोग होते हैं उसमें अराम लगने लोग जैसे कहीं शरीन नहीं चल रहा हाथ जुन पढ़ रहा है हाथ काम नहीं कर रहा हाथ में जुन जुनी आ रहे हैं यह कमपन आ रहा है उसमें भी यह प्रयोका पर होना चाहिए ब्रस्पतिवार की प्रदोश क प्रदोश के दिन यदि आपको कहीं से शमी पत्र मिल जाए प्रदोश के दिन यदि कहीं से आपको शमी पत्र मिल जाए और प्रदोश काल में प्रदोश का जो समय होता है शाम का जो समय होता है प्रदोश काल चार प्रदोश पाँच प्रदोश आप करकर देखिएगा कि आपका कोई काम है कोई नोकरी के लिए आपने एपलाई कर रहे हैं समस्या बड़ी विकट आ गई है कोई तकलीफ कोई तकलीफ विकट आ गई है कोई समस्या विकट आ गई है परदोश की परदोश परदोश का लाल अगर एक समी पत्र भी आप घर के शिविलिंग को अब ये करने के लिए आपको मंदिर के शिवलिंग नहीं जाने, अपने घर में जो शिवलिंग, चाहे वो इस्थाटिक का हो, पारत का हो, कंकर संकर का हो, लकडी का हो, जो शिवलिंग तुमारे घर में, कांच का हो, चाहे वो नर्वदा के कंकर का हो, नर्वदी शिवर हो, पाशान का हो, जो शिव एक शमी पत्र यदि आप भगवान चंकर के शिविलिंग पर समर्पित कर रहे हो और उस शमी पत्र को उठाकर रात्री को नो बच के पंद्रा मिनिट की जो एक मोहर्थ होता एक समय होता है जिस समय पर हम अपने मन की बात भगवान चंकर को कहते हैं पूर्व में भी इसका वर्णा नम कर चुते हैं कत्रा है उस नो बच के पंद्रा मिनिक पर वो शमी पत्र को उठाकर एक कागज में एक कर्टोरी में उसको रख दे लिए चार या पाँच परदोश के उस समी पत्र को अपने पास में रखिए और जिस कारे के लिए जा रहे हो उसको जेब में उपर के भाग में उसको रख कर लेकर जाईए आपका वो कारी सफल होकर ही रहे कर रुक नहीं से शमी पत्र में इतना बल होता है परदोश का जो समी पत्र होता है वो बड़ा बलवान होता है बड़ा परदोश शिवरात्री सोंबार सोंबार की अश्टमी परदोश भी हर महीने आती है शिवरात्री भी हर महीने आती है सोंबार भी हर महीने दो तिन चार पाँच पड़ी जाती है सोंबार की अश्टमी जरूर साल भर में चार या पाँच आती है सोंबार, प्रदोष, शिवराक्री, सोंबार की एस्थमी ये वो तिथिया है, ये वो वार है अगर कोई भूल से बे संकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करता है या अपने घर में रखे हुए शिवलिंग पर शमी पत्र को समर्पित कर देता है तो जिन्दगी में उसका बाल वाका हो ही नहीं सकता है परदोष के समी पत्र में बल होता है परदोष के समी पत्र में मैं सुनील जी को धन्यवाद दूँँगा आपको बहुत-बहुत सा दुबाद ये पांच दिन के कथा में बाविस तारिफ को परदोष पढ़ रहा है और बाबा की करपा है आप पर जो ये परदोष के समय पर भी कथा चाहिए कथा का समापन 23 को है पर बाविस को परदोष पढ़ जाए कितने किस्मत वाले हैं रेवाडी वाले हैं जाके नाजर उतरवार लेना राहिनों से हो शिव के गर्पा कितनी है आप पर जड़ा विचार करिये